नमस्कार मैं हूँ अन्ब शुक्ला और आप देख रहे हैं Live Today खास बात में आज हमारे खास महमान एक ऐसे सक्ष हैं जो समाजवादी पार्टी के टिकर पर दो बार सांसर चुने गए जो सब्सक्ष ऐसे समाज़ाण नहां करके साथ हैं कहां आप अपने काम से को सबसे अरती हैं काम जनता की शेवा करते समय उतार चड़ा होता है क्यमकि यह आपकेकत अकाराण साते है कि लोगदंद बनाने वालें को जो सपना था आज भी यह दूरा उन्होंने एक सपना देखा था कि यह दुनिया का ताकतवर्क मुल्क जिसे सोने की चिडिया कहा जाता था गुलावी की बेडियों में रहने के कारण यह आर्थिक रूप से ही कोकला नहीं हुआ है बलकि इसकी संस्किति और सब्वेता कल्चर और सेबलाइजेशन पर भी कोटारा खात हुआ है ऐसी परिस्टिती में हम यदि जनता को मालिक बना देंगे जनता की दोरा चुना हुआ जन पर देदी शेवा का भाव लेकर के हमारी व्यवस्था में जाएगा चाहा हो पार्लियमेंट हो चाहा हमारी बिदाज सबाएं हो तो निश्चित रूप से वो जनता की पीड़ा हो जनता की समझ्याओं का निदान अच्छे लोकहित जनहित करल्याणकारी कानून बना करके जनता की बीच में काम करेगा तो समझ्याओं के निदान के साथ मुल्की तरक्की होगी और हमारा मुल्क दुनिया का ताकत और मुल्क बने तकिन अधूरा रहा इसलिए अधूरे उतार चड़ाओ के राजनीत में गिरावट के चलते कभी-कभी ऐसे संकट राजनीत में आते जिन संकटों के चलते हमने यह महसूष किया कि राजनीत में बड़ी तेजी से राजनेतिक भूग तो बन रही है लेकिन राजनेतिक भूग मिटाने का लोगों का जो तरीका है जो उन मनिशियों ने बनाया है उस पर अमल नहीं हो रहा लेकिन आप मालेंगे कि राजनीति में गिरावट आई है पिछले दो दस्कों में यह तुम्हें मैं हमेशा कहता हूं गिरावट आई है एक तरह हमारी भूख बड़ी है राजनीत में पद के क्योंकि अर्थ परधान देश अब पद परधान देश हो उसके अट्टालिका के मकान से ले करके जो देखते हैं लोग तो इससे तेजी से भूख बड़ी लेकिन काम करने की जो शमता होनी चाहिए राजनेति विक्ति को जो अनुभव होना चाहिए जिससे सेवा से जनता का भला हो सका है उसके बारे में लोग कुछ नहीं सोते हैं बलकि पाने की तरफ ज्यादा तेजी से बड़ते हैं इसलिए मुझे अनुभव राया कि यह गिरावट आ रही है और इस गिरावट के चलते हम समझते हैं कि लोग तंत बहुत मजबूत है लेकिन लोग तंत में भी उसकी जड़े कम जोर हो रहे हैं लेकिन इसकी जिम्मेद आरी राजनेतिक विक्तियों की ही है कि जिन लोगों ने जिस देश में मूनलों पर सिद्धान्तों पर वसुनों पर दुनिया में सबसे बड़ा लोगतांतिक देश हिंदुस्तान है बहुत से लोगतांतिक देश हैं लेकिन जिन देशों में ओट पढते हैं लोगतांतिक व बेकास पर चुनाव में लोग ध्यान नहीं देते बलकि यह चुनाव एक्सिडेंटल हो गया है इस देश में घटनाओं पर चुनाव होते हैं श्री मती इंदेरा गांधी welly planning को इब गया कि यह तो familiar प्लानिंग ऊच्छा हो रहा है कि लोगों की निश्य कट्वादी जय रहे हुआ एक अफवभा हुआ और उस अफवभा में её विधा चल गई सब्सक्राइब और ऐसा ही एक विक्ति जो वो फोर्स का मामला उठा दिया और वो फोर्स का आथ तक पता नहीं चला जंता को और देश का प्रधानमंती बन गया ऐसे भी लोग हैं जो अफवाएं पहला करके कि शर्जु जी का पानी खुन से लाल हो गया और खुन के लाल होने के साथ पत्थर की मुर्टी को दूथ मिलाने वाले लोग उत्तरप्रदीश की हुकूमत पर उसके रास्ते केंद्रपी के हुकूमत पूछ गया तो कुल मिला के कहा जाए तो जब आप हुआँ से जुनाव होने लगते हैं तो राजनीत केंद्रित हो जाती है और र साहरा लेंगे हम धर्म का साहरा लेंगे हम दल का साहरा लेंगे वही इस देश के लोगतंत में हो रहा है अफवा करके और इस तरीके से काम करके कि यह ऐसा हो रहा है और एक्सिडेंटल चुनाव हो रहा है विकास पीछे चला जा रहा है विकास के कामों को लोग चुनाव मे विकास पर चुना होने लगेंगे, नीतियों पर चुना होने लगेंगे, तो लोक्तन्त मजबुत होगा। सर, 1985 में पहली बार विधाय चुने गए लोगदल के टिकट पे, चौदरी चरण सिंग के साथ कहीं ने कहीं रहकर आपने राजनीति की शुरुवात की, फिर ऐसा क्या हुआ कि आप मुलायम सिंग यादव के साथ आगें और लगातार समाजवादी पार्टी के साथ जुड़े और बहुत खुले मंद से कहा था, कि ये हमारा राजनीति को अरासत पाएगा, और राजनीति को अरासत के बाद मुलायम सिंग जी आए, और जब मैं पचाशी में आया था, तो चौदरी चाहब उसमें उनकी बिद्धा उस्था थी, उनकी नीतियां, उनके कारकम, उनको किस किसान का सबसे बड़ा नेता, किसान का मसीहा, जो कहा जाता था, उसमें में राजनीति के पावदान पर निचले पावदान पर था, लेकिन उनके विचारों से प्रभावित था, मुलायम चिंग और उनने कोई फरक नहीं करता था, मुलायम चिंग की राजनीति में आया, औ मैं उनके साथ हूँ, क्योंकि वसूल और सिद्धान्तों की राजनीत करने वाला बगती है, कभी भी पद के लिए या किसी बात को लेकर के दल बदल नहीं करता, दल बदल उलोग ज्यादा करते हैं, जिनको महत्वा कांशा होती है पद की, रायम राजनीत में बहुत उचाही क हम लोग तो वह बात सोते हैं, मेरे मन में वह बात होती है, कि उस परम्बरंपरमेश्वर परवर्दिगारिस्वर अल्ला ने, जो कुछ दिया है, वह बहुत है, जो कुछ देने वाला है, वह भी बहुत होगा, लेकिन अपने वसूलों और सिद्धान्तों, से कल कोई यह नह कि राजनीत में वह काम किया तो कहीं यहां कहीं वहां पाद मिले ना मिले यह उपर वाला ते करेगा और हमारा करम ते करेगा सर अजीत सिंग ने जो कहा है उन्हों कुऽ बी लुहियावादी लोग है उनको एक साथ एक मंच पर आना चाहिए नितीज कुमार कहीने के मुलायम सिंह यादव के एक साथ आने को कहा है क्या लग रहा है यूपी में जो चुना होने वाला है अगर ये महागट बंधन बनता है तो कुछ फाइदा होगा समाज़ादी पार्टी को देखिए गठ बंधन ताकत होती है इसको नकारा नहीं जाता इसले वे सम्मेदान बनाने वाले लोगों ने कहा था कि शिक्षीत बनो संगतित बनो संगर्स करो अनि संगठन के बाद जो संगर्स होता है उसमें सबलता मिलती है तो जब लोहियाबादी, गांधीबादी, चरणसिंगबादी लोग इक मंच में आएएंगे तो फायदा हो नहीं होना है, बिचारधाराओं से बेल होगा, तो उनकी अपनी जो बिचारधारा से जुड़े हुए लोग हैं, वो एक मंच पर आएंगे, और एक मंच पर आएंगे, तो मद्धाता उससे प्रभावित होगा, दूसरी बात, जनता ये जानना चाहती है, कि आप देश की हुक वो गाउं से चलता है, तो देश की राजनीती होती है, और देश की राजनीती पाने के लिए, हमको अपनी ताकत को किसी ने किसी रोप से मजबूत करना पड़ेगा, इसलिए विचारधारा के लोग जे कट्टा होंगे, तो ताकत मिलेगी और मजबूती आएगी, और फिर ह माराज की परिश्टिती में देश की राजनीत में खड़े हो जाए फिलाल खास बात में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का लेकिन ब्रेक के बार जब वापस आएंगे तो पारसना त्यादर जी से ये पूछेंगे कि समाजवादी पार्टी में जो ग्रेयुट चुड़ा हुआ ह उससे किसको फायदा होगा और समाजवादी पार्टी को कितना नुक्सान होगा फिलाल एक ब्रेक